Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप सभी के सामने फिर से हाजिर हूँ एक न्यू पोएम के साथ, जो कि है हमारी क्लास फाइव की स्टेलर इंग्लिश बुक से, और पोएम का नाम है Florence Nightingale. तो चलिए देखते हैं, इस पोएम को समझते हैं। उसके पहले मैं आप सभी को एक बार रिमाइंड करा दूँ, कोई भी रिक्वेस्टेड लेसन हो, कोई भी पोएम हो, किसी भी बुक से आप इस ईमेल एड्रेस पे मुझे उसकी फ़ोटो खींचकर पीडीएफ बनाकर सेंड करें, मैं वो जल्दी से जल्दी आपके लिए लेकर आऊँगी इसकी एक्सप्लेनेशन। सो, इस पोएम में हम आज देखेंगे कि किस प्रकार से कुछ लोग अपने स्ट्रगल से ऊपर उठकर डेडिकेट करते हैं अपनी लाइफ को दूसरों की सेवा में। एक एग्जाम्पल आप सभी को मालूम होगा, आपने इन, इनका नाम सुना होगा, जो कि है मदर टेरेसा। किस प्रकार से उन्होंने अपनी ज़िंदगी लोगों की सेवा में लगा दी। तो ये भी पोएम कुछ इसी प्रकार की धारणा पर आधारित है। Let us read a poem about a lady who is remembered even today for her kindness and caring heart. तो ये पोएम लिखी गई है एमा लाजारस के द्वारा, और इस पोएम में एक ऐसी लेडी के बारे में बात हो रही है जिनका नाम है Florence Nightingale. वो अपनी नर्स की पूरी टीम के साथ सोल्जर्स का बहुत अच्छे प्रकार से ध्यान रखती है। तो ये एक वॉर का सीन है जो कि इस पूरे पोएम में डिपिक्ट किया गया है, जो कि वॉर थी क्राइमियन वॉर, जिसमें कि रशिया और फ्रांस दोनों के बीच में बहुत बड़ी मतभेद छिड़ गई थी उनके कुछ राइट्स को लेकर। तो इस पोएम में उसी वॉर के दौरान जो सोल्जर्स थे वो किस प्रकार से हर्ट हुए थे, उनको किस प्रकार से इस लेडी ने उनकी मदद की, उनको ट्रीटमेंट दिया, उसके बारे में ये पूरा पोयम है। तो चलिए पढ़ते हैं और समझते हैं। Upon the white washed walls a woman's shadow falls, a woman walketh over the darksome floors. देखिएगा यहाँ पे ओ एपोस्ट्रॉफी ई आर होगा, तो इसको हम ओवर पढ़ेंगे, ठीक है। ये पोइटिक एब्रीविएशन है, यानी कि शॉर्ट फॉर्म। पोइट्री में कई बार इस तरीके से यूज़ किया जाता है एब्रीविएशंस को। जब सोल्जर्स बहुत ज़्यादा घायल हो चुके थे उस समय Florence Nightingale ने उनकी बहुत अच्छी तरीके से देखभाल की थी। वो जब गुजरती थी तो उनकी शैडो एक दीवार पर पड़ती थी, जो कि उस समय वहाँ से डार्क, बहुत ही अंधेरे भरे फ्लोर्स में वो जा जाकर सोल्जर्स की मदद किया करती थी। A soft angelic smile lighteneth her face the while. तो एक बहुत ही खूबसूरत मुस्कान उनके चेहरे पे थी, जो कि उनका चेहरा पूरी तरीके से खिल जाता था उनके मुस्कान को देखकर।
In passing through the dismal corridors, बहुत ही बहुत ही ग्लूमी, डार्क सा, गंदा सा एक कॉरिडोर था जहाँ की सोल्जर्स को रखा गया था। वो उस कॉरिडोर से गुजरती थी और लोगों की सेवा करती थी। And now and then there slips a word from out her lips more sweet and grateful to those listening ears than the most plaintive tale of the sad nightingale whose name and tenderness this woman bears. ऐसी गंभीर स्थिति में भी बहुत ही मीठे मीठे शब्द कहा करती थी लोगों को अच्छा महसूस कराने के लिए। सभी लोग ग्रैटिट्यूड शो करते थे जब वो उनके बाजू से गुजरती थी। ग्रैटिट्यूड मीन्स शुक्रिया अदा करना, thanks बोलना फ्लोरेंस को कि आपने हमें, हमारी मदद की। सारे सोल्जर्स बहुत ज़्यादा उसके प्रति थैंकफुल थे। अब हम नेक्स्ट स्टैंजा की तरफ बढ़ते हैं। Next page. Her presence in the room of agony and gloom, no fretful murmurs, no coarse words profane, for while she standeth there all words are hushed save prayers. She seems God's angel weeping over man's pain. ऐसा लगता था Florence Nightingale जब उस कॉरिडोर में, उस कमरे में आती थी तो ऐसा लगता था कि भगवान के द्वारा भेजी गई एक एंजल है, एक परी है, जो कि लोगों को दुख तकलीफ़ और इतने घायल होने के बावजूद उनकी आंसू को वो वो रोक नहीं पा रही है, क्योंकि उनको उन लोगों की पेन को वो भली भांति महसूस कर पा रही है कि लोग कितने ज़्यादा पेन में हैं। वो एक नर्स होने के बावजूद लोगों को तकलीफ़ में देखकर उनके आंखों से खुद आंसू नहीं रुक पा रहे हैं, वो रोए ही जा रही है। सोल्जर्स उनको देखकर ऐसा सोच रहे कि ये भगवान ने इनको भेजा है हमारी सेवा करने के लिए, ये कोई परी है जो कि ज़मीन पर उतर आई है, जो कि हमें तकलीफ़ में देखकर ये खुद रो रही है। तो इससे हमें ये पता चलता है कि Florence Nightingale के मन में कितनी दया की भावना थी। वो लोगों की दुख तकलीफ़ को बिल्कुल भी देखकर सहन नहीं कर सकती थी। वो खुद ही महसूस करती थी कि उनको खुद ही पेन हो रहा है। जब वो उस कमरे में आती थी कोई भी किसी प्रकार की भी आवाज़ें नहीं करता था, कोई भी रोता चिल्लाता नहीं था, बस हर कोई शांत होकर बस भगवान से प्रे करता था। Next stanza, and some of them arise with eager tearful eyes from off their couch to see her passing by. Some even, देखिए E apostrophe E N है ना, ये भी एब्रीविएशन है, यहाँ पे वी को हटा दिया गया है, तो ये इवन ही हम इसको पढ़ेंगे। Too weak for this can only stoop and kiss her shadow and fall back content to die.
तो यहाँ पे आप देखेंगे सम ऑफ देम अराइज का मतलब यहाँ पे सोल्जर्स को कहा जा रहा है कि वो बहुत ही बुरे कंडीशन में थे और वो उठकर उसके सामने धन्यवाद देना चाहते थे, पर उनकी कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब थी, वो बहुत ज़्यादा घायल हालत में थे और कई लोगों को तो टाइफॉइड भी हो चुका था, कॉलेरा भी हो चुका था और को कुछ लोग तो ऐसे थे जो कि उठ भी नहीं पा रहे थे अपने बिस्तर से, उनकी हालत इतनी ज़्यादा ख़राब थी ताकि वो स्टूप एंड किस, यानी कि उनके शेडो को उनको देख भी नहीं पा रहे हैं। उनको किस का मतलब यहाँ पे आप ये नहीं समझेंगे कि किस करना, यहाँ पे उसका मतलब है कि उन एक तरीके से टच करना, उनके शेडो तक को भी वो टच करने के लायक नहीं थे, वो इतने ज़्यादा हर्ट थे। और किसी प्रकार तो कई लोगों को ऐसे भी देखा गया था जो कि उनकी शेडो को देखकर उनको उनके हाथ से मरहम लगाते हुए कुछ लोगों की तो डेथ भी हो गई थी। No monument of stone needs this heroic one, her name is graven on each noble heart. तो ऐसा कहा गया है कि फ्लोरेंस नाइटिंगेल के नाम को किसी भी पत्थर पे या किसी भी मॉन्यूमेंट पे चुनवाने की ज़रूरत थी ही नहीं, क्योंकि वो हर इंसान के दिल में बसते थे उनके नाम। And all and in all after years her praise will be the tears which at the name from quivering lids will start. लोग जब भी उनको याद करेंगे उनकी आँखों से आँसू ही छलकेंगे, क्योंकि एक प्रकार से उन्होंने लोगों की इतनी सेवा की थी कि लोग कई बार खुशी में भी रो पड़ते हैं। कई सालों बाद भी जब उनको प्रेज़ किया जाएगा, उनको सराहा जाएगा उनके काम के लिए, तो लोगों के आँख से आँसू भी छलक सकते हैं। क्विवरिंग का मतलब होता है आँखें फड़फड़ाना, और आँखें फड़फड़ाते फड़फड़ाते लोगों के आँसू भी टपक जाएँगे क्योंकि वो इतनी दयालु थी। And those who live not now to see the sainted brow and the angelic smile before it flits for aye, they in the future age will kiss the storied page whereon the shadow of her life will lie. तो ऐसा कहा जाता है जो लोग अभी ज़िंदा नहीं हैं, जिनका कि अभी बर्थ नहीं हुआ है, ऐसे लोग फ्लोरेंस नाइटिंगेल के बारे में जानेंगे तो उनके किस्से कहानियों के जो किताब रहेंगे, जिस पन्नों में उनकी गाथा लिख दी गई होगी, उन चीज़ों को पढ़कर वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा महसूस करेंगे, उनको सराहेंगे उनकी चीज़ों को। जिस प्रकार से आप लोग एक छोटे बच्चे हो, आप लोगों ने उस समय नहीं देखा था फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने किस प्रकार से सोल्जर्स की मदद की थी, पर अब आप आज पढ़ पा रहे हैं उनके बारे में। तो एक तरीके से ये एक कहानी या फिर एक पोएम के माध्यम से आपको बताई गई है फ्लोरेंस नाइटिंगेल कितनी ही, कितनी अच्छी काइंड हार्टेड लेडी थी। थोड़ा सा पोएट के बारे में भी देख लेते हैं। एमा जो थी वो एक अमेरिकन ऑथर थी, पोएट्री, प्रोज, ट्रांसलेशंस वगैरह किया करती थी वो। उन्होंने कई सारे, she wrote the sonnet the new Colossus, Colossus uh, in 1883 and it lines appear inscribed on the bronze plaque on the pedestal of Statue of Liberty. तो उन्होंने जो सोनेट लिखे थे वो स्टैचू ऑफ लिबर्टी के जो आ, तो ये इतनी महान राइटर थी जो कि इनके लिखे गए जो सोनेट्स थे वो स्टैचू ऑफ लिबर्टी जो कि आप सभी को पता होगा, वहाँ पे जो पेडेस्टियल है यानी उनके पैर के स्टैचू के पैर के पास में ब्रोंज प्लैक है, वहाँ पे उनके उन सोनेट्स को लिखा गया है। ये कई सारे अदर लैंग्वेजेस भी पढ़ चुके हैं जैसे कि French, German and Italian and she was drawn to poetry at a very young age. बहुत छोटी उम्र से इन्होंने पोइट्री लिखना शुरू कर दिया था and wrote her first lyrics, अपने फर्स्ट लिरिक्स भी लिख दिया था when only she was 11 years old. So she also wrote many collections of poems. उन्होंने कई collections of poems भी लिख रखे हैं। तो कैसी लगी आप सभी को ये वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप सभी को समझने में आसानी हुई होगी। अ, मेरे हेल्प आप लोगों को कैसी लगी आप लोग कमेंट किया करो, लाइक किया करो, तभी तो मुझे पता चलेगा ना कि आप लोगों को कैसी लगी ये पोएम, कैसी लगी मेरे एक्सप्लेनेशन, नेक्स्ट आप कौन सी वीडियो देखना चाहेंगे। तो कमेंट किया करो और मुझे बताया करो। आप लोग ना कमेंट नहीं करते हो और लाइक भी किया करो। तो चलिए फिर मिलती हूँ अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए subscribe to my channel, keep watching, bye bye, take care.